Hello student, I am Jyoti Jha, welcome to NCERT the mind. तो बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ Class-7 की हिंदी बुक बाल महाभारत कथा। तो बच्चों, आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। तो आपने पहले चैप्टर में पढ़ा था देवव्रत। देवव्रत इसका पहला चैप्टर था, उसमें आपने उसके बारे में जाना था कि देवव्रत कौन था और लेकिन भीष्म, इसका नाम देवव्रत का नाम आगे चल के भीष्म क्यों पड़ा, आखिर उन्होंने ऐसी कौन सी प्रतिज्ञा ली थी जो उनका नाम भीष्म पड़ा। तो अब हम लोग इसके बारे में आगे जानते हैं। तो आप लोग कृपया करके इस कहानी को अच्छे से सुनिए, समझने की कोशिश कीजिए। तो चलिए अब पढ़ना शुरू करते हैं। तेजस्वी पुत्र को पाकर राजा प्रफुल्लित मन से नगर को लौटे और देवव्रत राजकुमार के पद को सुशोभित करने लगे। चार वर्ष और बीत गए। एक दिन राजा शांतनु यमुना तट की ओर घूमने गए तो वहाँ अप्सरा सी सुंदर एक तरुणी खड़ी दिखाई दी। तरुणी का नाम सत्यवती था। गंगा के वियोग के कारण राजा के मन में जो विराग छाया हुआ था वह इस तरुणी को देखते ही विलीन हो गया। उस सुंदरी को अपनी पत्नी बनाने की इच्छा उनके मन में बलवती हो उठी और उन्होंने सत्यवती से प्रेम याचना की। सत्यवती बोली, मेरे पिता मल्लाहों के सरदार हैं, पहले उनकी अनुमति ले लीजिए, फिर मैं आपकी पत्नी बनने को तैयार हूँ। राजा शांतनु ने जब अपनी इच्छा उन पर प्रकट की तो केवटराज ने कहा, आपको मुझे एक वचन देना पड़ेगा। राजा ने कहा, जो मांगोगे दूंगा, यदि वह मेरे लिए अनुचित ना हो। केवटराज बोले, आपके बाद हस्तिनापुर के राज सिंहासन पर मेरी लड़की का पुत्र बैठेगा, इस बात का आप मुझे वचन दे सकते हैं? केवटराज की शर्त राजा शांतनु को नागवार लगी। गंगा सूत को छोड़कर अन्य किसी को राजगद्दी पर बैठने की कल्पना तक उनसे ना हो सकी। निराश और उद्विग्न मन से वह नगर की ओर लौट आए। किसी से कुछ कह भी ना सके, पर चिंता उनके मन को कीड़े की तरह कुतर कुतर कर खाने लगी। देवव्रत ने देखा कि उसके पिता के मन में कोई ना कोई व्यथा समाई हुई है। एक दिन उसने शांतनु से पूछा, पिताजी, संसार का कोई भी सुख ऐसा नहीं है जो आपको प्राप्त ना हो, फिर भी इधर कुछ दिनों से आप दुखी दिखाई दे रहे हैं, आपको किस बात की चिंता है? यद्यपि शांतनु ने गोल-मोल बातें बताई।
फिर भी कुशाग्र बुद्धि देवव्रत को बात समझते देर न लगी। उन्होंने राजा के सारथी से पूछताछ करके उस दिन केवटराज से यमुना नदी के किनारे जो कुछ बातें हुई थी उनका पता लगा लिया। पिताजी के मन में मन की व्यथा जानकर देवव्रत सीधे केवटराज के पास गए और उनसे कहा कि वह अपनी पुत्री सत्यवती का विवाह महाराज शांतनु से कर दे। केवटराज ने वही शर्त दोहराई जो उन्होंने शांतनु के सामने रखी थी। देवव्रत ने कहा, यदि तुम्हारी आपत्ति का कारण यही है तो मैं वचन देता हूँ कि मैं राज्य का लोभ नहीं करूँगा। सत्यवती का पुत्र ही मेरे पिता के बाद राजा बनेगा। केवटराज इससे संतुष्ट न हुए। उन्होंने और दूर की सोची। बोले, आर्यपुत्र, इस बात का मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपने वचन पर अटल रहेंगे, किंतु आपकी संतान से मैं वैसी आशा कैसे रख सकता हूँ? आप जैसे वीर का पुत्र भी तो वीर ही होगा। बहुत संभव है कि वह मेरे नाती से राज्य छीनने का प्रयत्न करे। इसके लिए आपके पास क्या उत्तर है? केवटराज का प्रश्न अप्रत्याशित था। उसे संतुष्ट करने का यही अर्थ हो सकता था कि देवव्रत अपने भविष्य का भी बलिदान कर दे। किंतु पितृभक्त देवव्रत इससे जरा भी विचलित नहीं हुए। गंभीर स्वर में उन्होंने यह कहा, मैं जीवन भर विवाह नहीं करूँगा, आज जन्म ब्रह्मचारी रहूँगा, मेरे संतान ही ना होगी। अब तो तुम संतुष्ट हो। किसी को आशा न थी कि तरुण कुमार ऐसी कठोर प्रतिज्ञा करेंगे। देवव्रत ने भयंकर प्रतिज्ञा की थी, इसलिए उस दिन से उनका नाम ही भीष्म पड़ गया। केवटराज ने सानंद अपनी पुत्री को देवव्रत के साथ विदा किया। सत्यवती से शांतनु के दो पुत्र हुए, चित्रांगद और विचित्र वीर्य। शांतनु के दोहावसान पर चित्रांगद हस्तिनापुर के सिंहासन पर बैठे और उनके युद्ध में मारे जाने पर विचित्र वीर्य। विचित्र वीर्य की दो रानियां थीं, अंबिका और अंबालिका। अंबिका के पुत्र थे धृतराष्ट्र और अंबालिका के पांडु। धृतराष्ट्र के पुत्र कौरव कहलाए और पांडु के पांडव। महात्मा भीष्म शांतनु के बाद से कुरुक्षेत्र युद्ध का अंत होने तक उस विशाल राजवंश के सामान्य कुल नायक और पूज्य बने रहे। शांतनु के बाद कुरुवंश का क्रम यह रहा। तो देखिए बच्चों, अब ये आपको कुछ ग्राफ में इस तरह से आपको समझाया गया है कि किसकी कितनी रानियाँ थी, अब देखिए शांतनु। शांतनु ने दो शादी की थी, दो रानियाँ थी उनकी, तो पहली गंगा, दूसरी सत्यवती। तो गंगा से देवव्रत हुआ और सत्यवती से दो पुत्र हुए जिसका नाम था चित्रांगद और विचित्रवीर्य। अब विचित्रवीर्य की दो रानियाँ थी, पहला का नाम था अंबिका और दूसरा का अंबालिका। तो अंबिका से धृतराष्ट्र हुए, उसके बाद अंबालिक अंबालिका से पांडु। तो धृतराष्ट्र के सौ पुत्र थे जो कि कौरव कहलाए। सौ पुत्र और एक पुत्री भी थी, पुत्री का नाम दुशाला था। और उसके बाद पांडु के पांच पुत्र थे, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव। और धृतराष्ट्र के दुर्योधन, दुशासन, इस तरह से कई सारे मतलब सौ पुत्र थे, कई सारे नहीं, सौ पुत्र थे और एक पुत्री थी। तो इस तरह से आपने इसे अच्छी तरह से समझ लिया होगा। अब मैं आगे का चैप्टर आपको बताऊंगी, तब तक आप इसे ध्यान से पढ़िए और दूसरे को भी सुनाइए। और अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और आपका आपको मैं इसके प्रश्न उत्तर आपने तो पढ़ ही लिया होगा, लेकिन फिर भी मैं इसका प्रश्न उत्तर आपको एक बार बता देती हूँ, आप उसे देख लीजिए। अब बच्चों आप ध्यान से सुनिए। पहला प्रश्न है आपका कि सत्यवती कौन थी, राजा शांतनु ने उसे कहाँ देखा? तो उत्तर लिखेंगे आपकी सत्यवती मल्लाहों के सरदार केवटराज की पुत्री और शांतनु की दूसरी पत्नी थी। राजा शांतनु ने उसे यमुना तट पर देखा। दूसरा प्रश्न है, महाराजा शांतनु की प्रेम याचना पर सत्यवती ने उनसे क्या कहा? उत्तर लिखेंगे कि महाराजा शांतनु की प्रेम याचना पर सत्यवती ने उनसे कहा कि पिताजी मल्लाहों के सरदार हैं, पहले ये उनसे अनुमति लें, फिर वह उनकी पत्नी बनने को तैयार है। अब देखिए तीसरा प्रश्न है, केवटराज ने शांतनु से क्या कहा? तो उत्तर लिखेंगे कि अपनी पुत्री सत्यवती के विवाह प्रस्ताव सुनकर केवटराज ने महाराजा शांतनु से कहा, उनके बाद हस्तिनापुर के राज सिंहासन पर सत्यवती का पुत्र बैठेगा, इस बात का वह वचन दें। चौथा प्रश्न है, राजा शांतनु की दुविधा क्या थी? उत्तर, राजा शांतनु की दुविधा यह थी कि वह गंगापुत्र देवव्रत के अतिरिक्त किसी और को राज सिंहासन देना नहीं चाहते थे। अब पांचवा प्रश्न है कि देवव्रत को पिता के दुख का पता कैसे चला? तो उत्तर लिखेंगे कि राजा शांतनु को निराश और चिंताग्रस्त देखकर देवव्रत को उनके दुख का पता चला। छठा प्रश्न है, शांतनु के बाद राज सिंहासन किसे दिया गया? तो उत्तर लिखेंगे, शांतनु के बाद राज सिंहासन उनके प्रथम पुत्र चित्रांगद को दिया गया।
उसके बाद है देखिए सातवां प्रश्न है, पिता के दुख को दूर करने के लिए देवव्रत ने सच्चे पुत्र का फर्ज कैसे निभाया? उत्तर लिखेंगे कि पिता के दुख को दूर करने के लिए देवव्रत सत्यवती के पिता केवटराज के पास गए और उनसे बोले कि वे अपनी पुत्री का विवाह महाराज शांतनु से कर दे। केवट ने पुनः वही शर्त देवव्रत के सामने रखी। देवव्रत ने वचन देते हुए कहा कि सत्यवती का पुत्र ही पिता के बाद राजा बनेगा। इस पर केवटराज ने कहा कि उसे पूरा भरोसा है कि वह अपने वचन पर अटल रहेंगे, किंतु वे उनकी संतान से वैसी आशा नहीं कर सकते। देवव्रत केवट की बात पर थोड़ा भी विचलित नहीं हुए और गंभीर स्वर में बोले कि वे प्रतिज्ञा करते हैं कि जीवन भर विवाह नहीं करेंगे, आजीवन ब्रह्मचारी रहेंगे। उसके बाद छठा आठवां प्रश्न है आपका, देवव्रत भीष्म क्यों कहलाए? विस्तार से लिखो। तो उत्तर लिखेंगे कि केवटराज का अप्रत्याशित प्रश्न सुनकर देवव्रत थोड़े भी विचलित नहीं हुए। उन्होंने अपने भविष्य का बलिदान करते हुए गंभीर स्वर में कहा कि वे वचन देते हैं जीवन भर विवाह नहीं करेंगे, आजीवन ब्रह्मचारी रहेंगे, उन्हें संतान ही ना होगी। देवव्रत की ऐसी भयंकर प्रतिज्ञा के कारण ही उनका नाम भीष्म पड़ गया। अब नवा प्रश्न है कि देवव्रत के चरित्र से आपको क्या शिक्षा मिलती है? तो उत्तर लिखेंगे, देवव्रत ने अपने पिता की खुशी के लिए अपना बलिदान कर दिया और आजीवन विवाह न करते हुए ब्रह्मचर्य जीवन बिताने की प्रतिज्ञा की। उनके पिता सत्यवती नामक जिस सुंदरी से विवाह करना चाहते थे, उसके पिता केवटराज की भी यही शर्त थी। अपने पिता के लिए ऐसी कठोर तपस्या करने वाले देवव्रत के चरित्र से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपने माता-पिता की खुशी के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर देना चाहिए। तो बच्चों, आपने ये कहानी पढ़ी तो इससे आपको देवव्रत के चरित्र से जिस तरह से आपको शिक्षा मिली, तो उसी तरह से आपको भी अपने माता-पिता के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर देना चाहिए। उनके खुशी में ही आपको अपना खुशी ढूंढना चाहिए। वो जिस चीज़ में खुश होते हैं आपको वही काम करना चाहिए। इसलिए बच्चों, आपने देखा कि देवव्रत का नाम भीष्म क्यों पड़ा, क्योंकि उन्होंने बड़ी कठिन कड़ी प्रतिज्ञा ली थी, तो इसलिए उनका नाम भीष्म पड़ा। तो अब आप लोग इसे समझ गए होंगे। अब हम लोग मिलते हैं अगले चैप्टर में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.